अच्छा, जो बच्चा गेट पे है ना, लाइन लगी हुई है, पीछे से दिक्का आया, दिक्का आगे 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 आगे, जो बच्चा गेट पे होता है ना वो जनाब गेट से बाहर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, डियर स्टूडेंट वेलकम बैक। एक आसान सा टॉपिक evaporation क्या होता है समझेंगे इसे, कुछ कन्फ्यूजन होगी आपको, वो भी इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। तो evaporation होती क्या है, सबसे पहले बहुत आसान है, देखिए ज़रा क्या, आपके पास लिक्विड है, पानी, ठीक है जी, कोई भी लिक्विड हो सकता है, लेकिन इस वक्त हम कह रहे हैं हमारे पास क्या है, पानी है। और आपको पता है पानी या किसी भी लिक्विड की सतह से बुखारात बनकर उड़ते हैं, वेपर्स निकलते हैं। इस अमल को कहते हैं evaporation या vaporization। तो सिंपली क्या हुआ, आपके पास कोई भी लिक्विड था, मैं इस वक्त वाटर ले रहा हूं, और किस में बदल गया, गैशियस स्टेट में। L for liquid, G for gas. इस अमल को कहते हैं evaporation या vaporization, समझना है, ठीक है। और डियर स्टूडेंट, ऐसा नहीं है कि लिक्विड गैस में बदल के दोबारा गैस से लिक्विड में नहीं बदलते, बदल सकते हैं। और जब ऐसा होता है, इस अमल को बोलते हैं condensation. So evaporation and condensation, ये अमल एक दूसरे के उलट हैं। और अगला टॉपिक हमारा आ रहा है वेपर प्रेशर, उसमें हम थोड़ा सा इनको इक्विलिब्रियम के लिहाज से भी डिस्कस करेंगे, तो ज़रा देखते रहें प्लीज़। तो ये हमारी पहली definition कवर होगी। definition क्या है जी, आ, हम कहते हैं कि ये क्या है, दिस इज एस्केप किसका, ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स, कहां से, फ्रॉम सरफेस, किसकी, किसी भी लिक्विड की। तो ये यहां से पता चल गया कि ये एक सरफेस फिनोमिनन है, ऐसा नहीं हो रहा यहां से वेपर बन बन के निकल रहे हैं, ना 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 ना, ये सरफेस से वेपर्स निकल रहे हैं बन बन के।
और ऐसा क्यों होता है कि सरफेस से ही क्यों निकलते हैं? डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, यहीं पर समझा देता हूं। ये लिक्विड के मॉलिक्यूल्स और लिक्विड के मॉलिक्यूल्स मोशन में होते हैं, एक दूसरे के साथ टकराते हैं, जिस बर्तन में है उसके साथ टकराते हैं और ये मूव करते हैं। इस वक्त इनकी एनर्जी को हम बोलते हैं दिस इज द काइनेटिक, ये आपस में टकराते हैं। ड्यूरिंग मूवमेंट जो एनर्जी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी। ये जो मॉलिक्यूल नीचे मौजूद होते हैं हमारे पास किसी भी बर्तन में, फर्ज कर रही है कोई कंटेनर है ना हमारे पास, तो नीचे वालों की होती है एवरेज काइनेटिक एनर्जी। लेकिन जैसे ये नीचे वाले ऊपर वाले के साथ टकराते रहते हैं तो उनकी काइनेटिक एनर्जी जरा नीचे वालों से ज्यादा होती, हाई होती, और इस हाई काइनेटिक एनर्जी की वजह से इनमें जो आपस में बॉन्ड मौजूद होता है ये उसको तोड़ देते हैं और सरफेस से ये मॉलिक्यूल वेपर्स बन के निकल जाते हैं, निकल जाते हैं, निकल जाते हैं। ये बिल्कुल इस तरह फर्ज कर लें आपको छुट्टी हो रही है और आप लाइन में खड़े हैं छुट्टी के लिए, ये वाले जो मॉलिक्यूल हैं ये छुट्टी के वक्त मेन गेट पे हैं और पीछे बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल, बहुत सारे बच्चे जिन्होंने छुट्टी करनी है। और छुट्टी के वक्त बच्चों को आप देख लेना जनाब, टकरे मार रहे होते हैं एक दूसरे के साथ। अच्छा, जो बच्चा गेट पे है ना, लाइन लगी हुई है, पीछे से दिक्का आया, दिक्का आगे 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 आगे, जो बच्चा गेट पे होता है ना वो जनाब गेट से बाहर। बिल्कुल उसी तरह ये जब धक्के लग रहे हैं, लग रहे हैं, लग रहे हैं, जो मॉलिक्यूल सरफेस पे है ना, सरफेस को गेट समझ ले, बाय, ठीक है, सबकी एनर्जी उसमें ट्रांसफर हो जाती है, हाई काइनेटिक एनर्जी। तो ये मेरी बात आपको समझ आ रही होगी। तो ये है डियर स्टूडेंट, ये कि कैसे ये मॉलिक्यूल सरफेस से क्या कर जाते हैं, evaporate कर जाते हैं। एक बात याद रखिएगा, तो ये तो समझ आ गई, ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, कंटिन्यूस मुसलसल होने वाला, हर टेम्परेचर पर होने वाला, ठीक है, हर टेम्परेचर पर होने वाला। और ये सरफेस फिनोमिना है, क्यों? सरफेस से मॉलिक्यूल निकलते हैं। जितनी बड़ी सरफेस होगी, जितना बड़ा गेट होगा, जैसे हमने बात की, उतने बच्चे बाहर निकले, जितना छोटा गेट होगा उतने कम बच्चे धक्के के वक्त बाहर निकल सकेंगे। डियर स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ये हर टेम्परेचर पर होता है, हर टेम्परेचर पर, लेकिन टेम्परेचर बढ़ाते जाएंगे evaporation भी बढ़ती जाएगी। इंशाल्लाह इसे फैक्टर्स में पढ़ेंगे, अभी जब हम फैक्टर्स पढ़ेंगे तो उसको डिटेल से देखेंगे भी, ठीक है डियर स्टूडेंट। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, evaporation काजेज cooling, बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। हाउ, तो ये आपने बताना है कि evaporation एक कूलिंग, एक ठंडक पहुंचाने वाला प्रोसेस है। कैसे? जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये आपके पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर मॉलिक्यूल्स हैं और ये मौजूद हैं सरफेस पर मॉलिक्यूल। ये मॉलिक्यूल क्या करते हैं, कंटेनर के साथ टकराते हैं, आपस में टकराते हैं और यूं अपनी ये काइनेटिक एनर्जी ट्रांसफ़र करते हैं। कभी आपने बिलियर्ड खेली हो ना, स्नूकर, तो जब आप एक बॉल जो बिलियर्ड की होती है उसको मारते हैं तो जो वो बॉल अगली बॉल में लगती है तो वो खुद रुक जाती है, थोड़ा सा आगे जाती है, लेकिन जिसको लगती है ना वो आगे तेज़ी से मूव करती है। तो बेटा जी इनकी जो काइनेटिक एनर्जी है that is average kinetic energy, बाकी इन्होंने अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र किया इनको, ये आ गए हैं हाई काइनेटिक एनर्जी में और ये फिर क्या करते हैं, फोर्सेस को तोड़ते हैं और यहाँ से क्या कर जाते हैं, एवेपोरेट कर जाते हैं। जब ये हाई एनर्जी मॉलिक्यूल इसमें से निकल जाते हैं, इस बर्तन में से, इस बीकर में से, तो इसकी एनर्जी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और इस एनर्जी की कमी को पूरा करने के लिए ये लिक्विड अपने माहौल से, इन्वायरमेंट से एनर्जी लेता है, बदले में इन्वायरमेंट की एनर्जी कम हो जाती है तो ठंडक फील होती है। क्या सर इसकी कोई मिसाल है? जी बिल्कुल है। हर इंसान को बचपन में या अभी भी जब बीमार होता है तो इंजेक्शन वगैरह तो लगता है, उससे पहले स्प्रिट लगाते हैं। वो स्प्रिट जब लगाते हैं तो वो एक लिक्विड है, वो आपकी सरफेस से वेपोरेट करता है और आपकी सरफेस को कूलिंग फील होती है। Evaporation causes cooling. हमें भी पसीना आता है, अभी भी आ रहा है देखे काफ़ी सारा, ठीक है जी, तो हमें भी पसीना आता है। तो ये जो पसीना आता है ये क्यों आता है? क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर बाहर वाला टेम्परेचर की वजह से गर्मी बढ़ रही होती है। तो जब ये पसीना evaporation होती है हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में कूलिंग प्रोड्यूस होती है। तो evaporation काजेज कूलिंग। जब हम नहा कर आते हैं, पंखे के नीचे बैठते हैं, evaporation काजेज कूलिंग। अब इस evaporation पर कौन-कौन से फैक्टर्स असरअंदाज होते हैं वो हमने देखने हैं। तीन फैक्टर आपकी बुक में इस वक्त दिए हुए हैं। सबसे पहले सरफेस एरिया, नंबर टू टेम्परेचर। ठीक है जी, बातों बातों में मैं आपको ये फैक्टर बता चुका हूं, बाकी फिर भी एक्सप्लेन कर देता हूं। तीसरा इंटर मोलेकुलर फोर्सेस। ले जी, तीन फैक्टर। तो सरफेस एरिया क्या होता है पहले तो ये समझें। ये एक आपके पास चाय का लेट्स सपोज कप है, ठीक है जी, और ये नीचे पड़ी हुई है चाय के साथ जो अक्सर प्रिच देते हैं, प्रिच।
एक लंबी सी प्लेट होती है ना, उस पर चाय डाल के फूक मार के जल्दी ठंडी हो जाती है चाय। अब इसका मुंह इतना है, जहां से evaporation हो सकती है वो इतना है, और इसका मुंह देखे कितना बड़ा है। इसका यानी मुंह यहां पर मुराद है सरफेस एरिया, और ना समझ लीजिए पेपर में लिखा हो जिसका मुंह बड़ा हो वहां पर evaporation ज़्यादा होती है, ऐसा नहीं कहना। तो मुंह से मुराद मैंने जहां पर दिया तो वो है surface area, area for the evaporation of molecule, available area. तो डियर स्टूडेंट आपने इसको बोलते हैं सॉसर, सॉसर प्रिच को बोलते हैं। कई बच्चे उनको ये याद नहीं होता तो वो अक्सर कहते हैं सुसर। नहीं नहीं नहीं, सुसर कुछ और होता है भाई, ये सॉसर है। तो इस सॉसर में अगर चाय डाल दी जाए तो वो जल्दी ठंडी होती है। क्यों? क्योंकि इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा मॉलिक्यूल एवेपोरेट करते हैं, evaporation कॉजेज कूलिंग, चाय जल्दी ठंडी हो जाती है और कप में चाय लेट ठंडी होती है। सो मैं यहाँ पर रिलेशन लिख रहा हूँ, surface area directly proportional to the evaporation. जितना ज़्यादा सरफेस एरिया उतनी ज़्यादा evaporation. फिर आता है टेम्परेचर। तो मैंने यहीं पर बता दिया था कि टेम्परेचर अगर ज़्यादा होता है तो evaporation ज़्यादा होती है। हाँ, ये दोबारा बता देता हूँ ऐसा क्यों होता है। बेटा इधर ही देख लें, अगर इसके नीचे आप आग लगा दें, वो हीट एनर्जी अंदर ट्रांसफ़र होगी, हीट एनर्जी मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी में बदलेगी, इनका आपस में टकराव बढ़ जाएगा, इनका टकराव बढ़ जाएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा मॉलिक्यूल जाएंगे सरफेस पर और ज़्यादा से ज़्यादा मॉलिक्यूल यहाँ से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करेंगे। याद रखें सिर्फ वही मॉलिक्यूल यहाँ से एवेपोरेट कर सकता है जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ सकता है। मॉलिक्यूल्स के दरमियान में क्या मौजूद होती है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। मैंने पहले भी बताया था, पहले भी बताया था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ेगा तो यहाँ से जाएगा। ठीक है जी। तो डियर स्टूडेंट यहाँ पर फिर ज़्यादा से ज़्यादा मॉलिक्यूल एवेपोरेट करते हैं। तो क्या पता चला? टेम्परेचर ज़्यादा, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा, evaporation ज़्यादा। अब आते हैं इंटरमोलेकुलर फोर्स पर। याद रखो जितनी इंटरमोलेकुलर फोर्स स्ट्रॉन्ग होगी evaporation उतनी ही कम होगी। सर इसको छोड़ें, पहले बताएं इंटरमोलेकुलर फोर्स है क्या। अच्छा नहीं पता, बता देता हूं। ये एक मॉलिक्यूल, ये दूसरा मॉलिक्यूल, ये तीसरा मॉलिक्यूल। इन मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो फोर्सेस होती हैं उसको बोलते हैं I M F, intermolecular force. पिछले चैप्टर में, चैप्टर नंबर 4 में इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया हुआ है, इंटरमोलेकुलर फोर्सेस क्या होती हैं। तो मॉलिक्यूल के दरमियान जो फोर्सेस होती हैं उसे कहते हैं। तो हम ना इसको ज़रा अपने हिसाब से देख लेते हैं। तो हम कहते हैं ये एक बर्तन है, ये उस बर्तन में मौजूद है तीन मॉलिक्यूल, समझाने के लिए बस, ठीक है जी। ये अपनी काइनेटिक एनर्जी इसको देता है, ये इसको देता है, और ये वाला मॉलिक्यूल सरफेस पे जो है वो एवेपोरेट करता है। ध्यान से सुनना है। लेकिन मैंने अभी अभी यहां पर कहा था वही मॉलिक्यूल एवेपोरेट करेगा जिस इंटरमोलेकुलर फोर्सेस को तोड़ेगा, नहीं तोड़ेगा नहीं एवेपोरेट करेगा।
अब इंटरमोलेकुलर फोर्सेस, मॉलिक्यूल के दरमियान फोर्सेस मुख्तलिफ होती हैं, कुछ वीक होती हैं, कुछ स्ट्रांग होती हैं, कमज़ोर और ताकतवर। अगर ये फोर्स ताकतवर है तो ये मॉलिक्यूल यहाँ से इस फोर्स को तोड़ेगा नहीं और एवेपोरेट नहीं होगा। तो जितनी फोर्स स्ट्रांग होगी उतनी evaporation कम होगी। So stronger the intermolecular force, lower will be the rate of evaporation. ठीक है डियर स्टूडेंट, मिसाल के तौर पर अल्कोहल और वाटर। अब वाटर की फोर्स स्ट्रांग होती है, अल्कोहल की क्या होती है, वीक। तो इस वजह से कमज़ोर, ठीक है जी, इस वजह से अल्कोहल के अंदर evaporation ज़्यादा होती है और वाटर के अंदर क्या होती है, कम। अब डियर स्टूडेंट, ये लहदा से लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है हमारा, evaporation काजेज कूलिंग, और ये पूरे का पूरा भी लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसको मिस नहीं करना, अच्छे से तैयारी करनी है, वीडियो को बार बार पीछे करके देखना, अगर समझ नहीं आई कमेंट में पूछ लेना, अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी, इंशाल्लाह if I will see your comment I will reply you as soon as possible. अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।